गुजरात लेबोरेटरी ये एक टर्म बन गया था कि जो गुजरात में जो एक्सपेरिमेंट किया गया, यानी कि बिना आ, मुसलमानों के सरकार हम बना सकते हैं, बिना मुसलमानों के वोट के हम सरकार बना सकते हैं, और अगर मुसलमान ज़रा सा इधर या उधर हो जाए, लाइन पे ना चले, तो दंगे करा सकते हैं। ये एक गुजरात एक्सपेरिमेंट और गुजरात लेबोरेटरी करके जो अपोजिशन पार्टीज़ कहते हैं कि गुजरात बीजेपी जो है ये इसको एक एक पॉलिटिकल साइंस बना दिया है उन्होंने, और वो हर राज्य में इस्तेमाल करती है।
आप इतनी वरिष्ठ पत्रकार है स्मिता बहन, आप कांग्रेस के शासन के जो आपको ठीक लगे वो पाँच साल और भारतीय जनता पार्टी के शासन से जो आपको ठीक लगे वो पाँच साल ले लो। कितने घंटे कर्फ्यू रहा, कितने लोग मारे गए, कितने दंगे हुए और दंगे का ड्यूरेशन क्या था, कंपैरिजन कर लीजिए तो मालूम पड़ जाएगा कि दंगे किसके शासन में ज़्यादा हुए। और दूसरी बात, ये दंगा होने का मूल कारण Godhara की ट्रेन को जला देना था। साठ लोगों को, सोलह दिन की बच्ची को मां की गोद में बैठे हुए जिंदा जलते हुए मैंने देखा है। मेरे हाथ से अग्नि संस्कार किया है मैंने गोता गांव में। इसके कारण दंगे हुए थे और आगे जो दंगे हुए हैं वो पॉलिटिकली मोटिवेटेड थे। रिजर्वेशन का आंदोलन हुआ, दंगों में कन्वर्ट कर दिया गया।
जब वो Godhara से बॉडीज़ लेके गए थे अंतिम संस्कार के लिए, तब आपको लगा था कि ये there will be a blowback, मतलब कि कोई प्रतिक्रिया होगी?
देखिए, उस वक्त किसी को सोचने की सुध-बुध ही नहीं थी, इसलिए क्योंकि सबसे बड़ा प्रश्न ये था कि जो उनसठ लोग मारे गए हैं इनके परिवार को उनका अंतिम संस्कार भी न करने देना, और कोई प्रोफेशनल इनपुट ऐसा नहीं था कि भाई इतनी बड़ी मात्रा में रिएक्शन आ जाएंगे।
तो बॉडीज़ को परेड कर दिया गया था, कह रहे हैं।
परेड नहीं करा है, ये गलत प्रचार है। सोलह सिविल अस्पताल में ले गया गया और बंद एम्बुलेंस में उनके परिवार वाले अपने घर पर ले गए।
आप हॉस्पिटल में थे उस वक्त, क्या देखा आपने उस दिन?
मैं खुद हॉस्पिटल में था। क्या देखना क्या था, जली हुई लाशें थी, दुख ही दुख था, आक्रंद था, रोष था।
आप एमएलए थे, लेकिन आपकी कॉन्स्टिट्यूएंसी में ज़्यादा दंगे हुए नहीं कंपेयर टू बाकी जगहों में। अगर आप उस वक्त इंचार्ज होते, अगर आप राज होम मिनिस्टर होते, तो आप क्या करते अलग उस वक्त?
देखिए, जो भी लोग थे उन्होंने अच्छा काम किया था, मगर घटना के कारण रोष इतने व्यापक मात्रा में था जिसकी भनक किसी को नहीं लगी थी, किसी को नहीं लगी थी, ना पुलिस को लगी थी ना किसी को लगी थी, और बाद में किसी के हाथ में ही नहीं रहा।